जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Nokari Khabar डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे डाक विभाग जीडीएस भर्ती रिजल्ट के बारे में, जहां पे आपको आपके कट ऑफ के बारे में और मेरिट लिस्ट के बारे में कंप्लीट जानकारी दी जाने वाली है। तो दोस्तों, अगर आप लोगों ने जीडीएस के चालीस हज़ार आठ सौ नवासी पदों पर आवेदन कर दिया या फिर आप लोग आवेदन करने की सोच रहे हैं तो आप सभी के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आपको ऐसा वीडियो पूरे यूट्यूब के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देखते हैं तो आपको सारी जानकारी समझ में आ जाएगी, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि आपको आवेदन करना चाहिए कि नहीं और कितने परसेंट तक वाले कैंडिडेट का मौका यहाँ पे बनेगा, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, कैसे आपकी मेरिट तैयार की जाती है और आप लोग पोस्ट प्रेफरेंस कैसे देंगे, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। अगर आपके केवल चालीस परसेंट है, मैं दसवीं कक्षा की बात कर रहा हूँ, पचास परसेंट है, साठ परसेंट है या फिर सत्तर परसेंट है और आप जनरल, E W S, O B C, S C category के कैंडिडेट हैं तो आप लोग ज़रूर इस वीडियो को देखें, क्योंकि इसके बाद आपको किसी दूसरे वीडियो की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप लोग इस वीडियो को आखिरी तक देखते हैं और आपको जानकारी समझ में आती है, पसंद आती है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और जीडीएस की पल पल की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर करिएगा। हंड्रेड परसेंट रियल जानकारी दूंगा। इसके लिए आपको सबसे पहले दो हज़ार अठारह, दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस के साथ दो हज़ार बाईस के कट ऑफ के बारे में देख लेना चाहिए, क्योंकि इक्कीस में वैकेंसी नहीं आई थी और अब बाईस के बाद तेईस में भर्तियां आई हैं, तो आपको प्रीवियस कट ऑफ के बारे में नॉलेज रहेगा, उसके हिसाब से आप लोग नए कट ऑफ का अंदाज़ा लगा सकते हैं। साथ में जो लॉजिकल बातें मैं आपके साथ शेयर करूंगा उसको ज़रूर सुनिएगा और उस पर फोकस करके ही आप लोग आवेदन करिएगा। अगर आप लोग आवेदन कर दिए हैं तो अभी भी आपको मौका मिलेगा, सत्रह से लेकर उन्नीस के बीच में आप लोग अपने फॉर्म का करेक्शन कर पाएंगे, तो आप लोग जगह को चेंज कर सकते हैं कि आप कहां से आवेदन करना चाहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको जानकारी देते हैं साल दो हज़ार अठारह में जो इंडिया पोस्ट जीडीएस का कट ऑफ आया था वो कितना बना था। दो हज़ार अठारह के अंदर आपको बता दें कोई भी कोरोना काल नहीं आया था, किसी को भी प्रमोशन नहीं दिया गया था और किसी के भी सौ परसेंट नहीं आ रहे थे। ये उस टाइम की बात है। दो हज़ार अठारह, उन्नीस और बीस के अंदर कट ऑफ काफ़ी कम था। अगर आपको मैं बताऊं कि कितना गया था तो देखिए यहाँ कैटेगरी है, यहाँ पे कट ऑफ है। तो जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी, क्योंकि ईडब्ल्यूएस नया कोटा बना हुआ है इसीलिए यहाँ पे उसके बारे में जानकारी नहीं दी गई है। तो देखिए जो जनरल का कट ऑफ था मिनिमम यहाँ पे आपको बता दें बयासी, यानी कि बयासी परसेंट तक वालों का यहाँ पे चयन हुआ था। ओवरऑल काउंट करें ओबीसी में अठहत्तर परसेंट और एससी के अंदर पचहत्तर और एसटी के अंदर बहत्तर परसेंट, यानी अठहत्तर, पचहत्तर और बहत्तर तक वालों का चयन यहाँ पे जीडीएस के अंदर दो हज़ार अठारह में हुआ था।
लेकिन अभी साल बदल चुका है, काफ़ी सारे लोगों का प्रमोशन हुआ है, इस वजह से उनके हायर परसेंटेज थे। इसकी वजह से पिछली बार की जो वैकेंसी थी उसमें कंटिन्यू 15-15 दिन के अंदर सात मेरिट लिस्ट जारी की गई थी, क्योंकि जानकारी भी बहुत ही ज़्यादा गलत फिल करी गई थी। अभी हम बात करते हैं 2019 के कट ऑफ के बारे में। देखें यहाँ भी मामला अच्छा था, जनरल का 78% पे हो रहा था, ओबीसी का 75% पे, एससी का 70 और एस एसटी कैटेगरी का पैंसठ परसेंट तक यहाँ पे चयन हुआ था। इसके बाद अगर हम बात करें कि यहाँ पे आपका जो है तो कितने में होगा और साथ में 20 और 22 का कट ऑफ क्या था, उसके लिए आप देखिए सबसे पहले 20 के कट ऑफ के बारे में। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि जो इंडिया पोस्ट जीडीएस 20 का कट ऑफ था 2020 का, यहाँ जनरल का 77 केवल और केवल 77% पे सिलेक्शन हुआ है। ओबीसी में भी 77, एससी के अंदर 75 और एसटी के अंदर 66%, क्योंकि यहाँ तो ना लोग आवेदन कर रहे थे और ना ही इतना हायर परसेंटेज उनका आया था, क्योंकि जो भी 100% वाले स्टूडेंट हैं, स्मार्ट हैं, वो इस जॉब को सबसे पहले प्रेफर नहीं करेंगे। वो पहले देखेंगे हायर एजुकेशन की तरफ, उसके बाद हायर जॉब को देखेंगे। ये एक गांव की जॉब है और यहाँ कोई भी जॉब करना पसंद नहीं करता। लेकिन अब कोरोना काल में गांव के बच्चों का प्रमोशन हुआ, जिसकी वजह से उनके परसेंटेज काफ़ी हाई हायर आए और इस वजह से यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे 2022 में क्या कट ऑफ देखने को मिला। बहुत सारे लोगों का नंबर यहाँ पे डाला गया था, जिसमें उन्होंने 100 नंबर के एग्ज़ाम में 110 नंबर फिल किया और परसेंटेज में काफ़ी धांधली हुई। 110% तक वालों का मेरिट कंप्यूटर के आधार पर जनरेट हुआ था, उनका नाम आ गया। इस वजह से जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए उनको बुलाया गया और वो वहां नहीं पहुंचे तो सात मेरिट लिस्ट यहां पे 2022 में जारी करी गई। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि 2022 का क्या शेड्यूल था। उत्तर प्रदेश के अंदर कम से कम यहाँ पे आपको देखना, अधिक से अधिक तो 100 तक जाएगा, कम से कम जनरल वालों का यहाँ पे, या ओवरऑल कैटेगरी वाइज आगे बात करेंगे, ओवरऑल 95 तक गया, बिहार के अंदर 91 से 100 तक गया और झारखंड के अंदर 87 से 100 तक गया, दिल्ली के अंदर 91 से 100 तक, मध्य प्रदेश के अंदर 82 से 100 तक और पंजाब के अंदर 83 से 100 तक, महाराष्ट्र के अंदर 81 से 100 तक और उत्तराखंड के अंदर 82 से 100 तक और असम के अंदर 75 से 100 तक यहाँ पे कट ऑफ चला गया। कैटेगरी वाइज अगर हम बात करें तो जनरल के लिए 84 से 94 तक और ईडब्ल्यूएस के लिए 83 से 90 तक, ओबीसी के लिए 79 से 88 तक और एससी के लिए बात करें तो 79 से 87 तक, एसटी के लिए बात करें तो 78 से 84 और पीडब्ल्यूडी में 68 से 77.6% तक का कट ऑफ यहाँ पे गया था। पर ये तो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। इसकी वजह केवल एक है कि जो भी प्रमोशन वाले बच्चे थे उनके लिए यहाँ पे कोई अलग से कुछ भी बाउंडेशन नहीं रखा गया, कोई यहाँ पे लाइनें नहीं रखी गई कि उनको कुछ वहाँ पे जो है तो एडिशनल में देना होगा या उनको कुछ परसेंट शॉर्टेज होगा, इसीलिए उन सब का चयन हो गया। अभी हम बात करते हैं साल 2023 के बारे में। तो चूंकि आपको पता होगा कि अड़तीस हज़ार पदों पर पहले ही वैकेंसी आ चुकी है और कुछ बच्चों का हो चुका है, कुछ क्या अड़तीस हज़ार पदों पर भर्ती थी तो अड़तीस हज़ार स्टूडेंट का यहाँ पे चयन ऑलरेडी हो चुका है। अभी हम बात करते हैं इस बार कितना पर, पर, परसेंटेज पे कट ऑफ आपका जाएगा। मेरिट जब आएगी तो वो आपको क्या देखने को मिलेगी, तो आप यकीन मान के चलिए कि इस बार जो है तो उतना हाई आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आपको देखने को मिलेगा कि 80 से लेकर 90 के बीच में जर्नल का और 75 से लेकर 80 के बीच में ईडब्ल्यूएस का और यहाँ पे 70 से लेकर 80 तक का यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ओबीसी का, और यहाँ पे 70 65 प्लस यहाँ पे आपको एस सी एस टी का और 60 प्लस आपको पीडब्ल्यूडी का परसेंटेज देखने को मिलेगा। क्योंकि इस बार पोस्ट ऑफिस ने पहले ही बोल दिया है कोई भी गलती बर्दाश्त नहीं की जाएगी, जिसके जितने परसेंट है ओरिजिनल में आप भरेंगे और ओरिजिनल में आपको चयन लेना होगा। अगर फेक जानकारी देते हैं तो आपके ऊपर केस भी किया जा सकता है। तो यहाँ पे इस हिसाब से दूसरा हिसाब ये है कि अगर आपको जानकारी में कोई ऐसा गांव है जहाँ पे आप लोग आवेदन करें और वहाँ एजुकेशन ज़्यादा नहीं है, क्योंकि इंडिया के अंदर काफ़ी सारे आज भी ऐसे गांव हैं जहाँ स्कूल नहीं है, वहाँ के बच्चे पढ़ नहीं पाते और सबको उस गांव के बारे में अब जो है तो गांव के बारे में जानकारी नहीं होती। तो अगर आपको उस गांव के बारे में जानकारी है तो आप वहाँ से ज़रूर फिल करें, क्योंकि वहाँ पे आपके चांसेस इंक्रीज़ हो जाएंगे। अगर वो कोई वहाँ से आवेदन नहीं करता या वो आवेदन करते हैं जिनके परसेंट कम हैं और आपको ऐसे गांव की नॉलेज है तो आप ज़रूर आवेदन करें, उससे आपके चयन होने के जो चांसेस हैं वो इंक्रीज़ हो जाएंगे। ये वीडियो जो है तो आपके नॉलेज पर्पज़ के लिए है। ऐसे वीडियोस और भी आपको आगे मिलेंगे जिसके अंदर मैं प्रूफ के साथ सारी जानकारी शेयर करूंगा। कोई गलती हो गई हो तो आप लोग उसको माइंड ना करिएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिए और चयन के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे आपको पल पल की अपडेट दी जाती है। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।